इतने दिनों से जो लोगों के मन में था कि मंदिर बनना चाहिए, रामलला विराजमान होना चाहिए, तो लोग खुश हैं, हम भी खुश हैं। राम रम लिखो सब अंग में और लिखो पट माही, भजन करो मन मुदित होई, मान बड़ापन नहीं।
अब हमारे दो सौ साल का हमारा पूर्वज ने किया है तो उसी समय को देखो वो बनाया है और वो भी वैसी करता है तो हमारे तो पूर्वज के करा है उसको हम नहीं छोड़ेंगे। हम हमारा मंदिर बनता है अभी जयजयपुर में तो उसको हम खुशी मनाएँगे।
हमारे साथ छत्तीसगढ़ के रामनामी समुदाय के कुछ लोग यहाँ पर मौजूद हैं। 22 जनवरी को अयोध्या में राम का जो मंदिर बन रहा है उसकी प्राण प्रतिष्ठा हो रही है, इससे काफी खुश हैं और आज यहाँ छत्तीसगढ़ पहुंचे हैं। इनका कहना है कि प्रधानमंत्री और भारतीय जनता पार्टी के जो गृह मंत्री हैं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, इन्होंने उन्होंने मंच से इन्होंने इन सबको आमंत्रित किया था कि रामलला के दर्शन के लिए आए, तो ये दर्शन के लिए आएंगे। मगर कहीं ना कहीं इनके मन में एक कसक है कि जो व्यक्तिगत इनको निमंत्रण मिलना था वो व्यक्तिगत निमंत्रण नहीं मिल रहा है, मगर इसको भी वो बड़े सहजता से ले रहे हैं और उनका कहना है कि ये जो हम राम के भक्त हैं और राम के भक्त जो हैं ram mandir जाने के लिए उनको निमंत्रण की जरूरत नहीं होती, वो खुद ब खुद चले जाते हैं। हमारे साथ यहाँ पे रामनामी यहाँ मौजूद हैं। राम अयोध्या में राम का मंदिर बन रहा है, कैसा महसूस कर रहे हैं और आप लोग जाएंगे दर्शन के लिए?
जी बढ़िया है, खुशी है, जो कि इतने दिनों से जो लोगों के मन में था कि मंदिर बनना चाहिए, रामलला विराजमान होना चाहिए, तो लोग खुश हैं, हम भी खुश हैं, पूरी दुनिया खुश है।
आप लोगों को निमंत्रण पत्र आया कि नहीं आया?
वैसे व्यक्तिगत रूप से हमें नहीं आया है, लेकिन हम जानते हैं कि 22 तारीख को रामलला का प्राण प्रतिष्ठा होने जा रहा है।
तो व्यक्तिगत रूप से आपके पास निमंत्रण नहीं आया, फिर भी आप लोग जाएंगे? थोड़ा सा मन में थोड़ा सा नहीं लेकर कि अरे हम रामनामी है, पूरे शरीर में राम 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 गुदाया है। करीब सौ साल से भी अधिक पुरानी आप लोगों की परंपरा है, एक हजार से ज्यादा लोग आप लोग पूरे छत्तीसगढ़ में हैं, तो आप लोगों को अगर खुद अगर मिल जाता निमंत्रण पत्र तो और ज्यादा अच्छा लगता है, ऐसा थोड़ा सा लग रहा है मन में?
नहीं, हम मान सम्मान से परे हैं साहब, क्योंकि आ, हमारा मानना है रामनामियों का, राम रम लिखो सब अंग में और लिखो पट माही, भजन करो मन मुदित होई, मान बड़ापन नहीं। हमें किसी मान और बड़ापन की आवश्यकता नहीं है, ये तो अपना आत्मशुद्धि आत्मोद्धार के लिए कर रहे हैं। हम किसी विशेष स्थान पर मंदिर या गिरजाघर पे ईश्वर को ढूंढने नहीं जाते, वो तो रोम रोम में बसा है, राम राम कण कण में बसा है।
चलिए, तो इनका कहना है कि मान सम्मान के भूखे नहीं है, मान सम्मान की जरूरत नहीं है, क्योंकि राम जो है इनके कण कण में बसा है, इनके रोम रोम में बसा है। और आप देख रहे हैं कि पूरे शरीर में इन्होंने राम राम लिखा के रखा हुआ है, माथे पे राम राम लिखा है, ये देख रहे हैं इनके पूरे चेहरे पर राम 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 गुदाया हुआ है, जो टोपी पहनते हैं वो भी उसमें राम राम लगा हुआ है, पूरे शरीर में राम राम गुदाया। ये माता जी बैठी हैं, उनके चेहरे पर भी राम नाम, ये पूरे राम नामी के नाम से यहाँ पर प्रसिद्ध हैं और भजन करते हैं, राम के गीत गाते हैं और आज भी यहाँ पर आए हुए हैं। और उनका कहना है कि रामलला के दर्शन के लिए जरूर जाएंगे, अयोध्या जाएंगे, दर्शन करेंगे। अभी कुछ लोगों को आमंत्रित किया गया है और उसके बाद फिर और भी लोग जाएंगे। आप भी जाओगे राम मंदिर दर्शन करने के लिए?
हम्म, जब ऑर्डर होगा तो जाएंगे।
अच्छा अच्छा, अभी ऑर्डर नहीं आया है।
अभी ऑर्डर नहीं आया।
अच्छा, कितने लोगों की तैयारी है आप लोगों की जाने की?
अभी पता नहीं भाई मेरे को, जब जब आएगा पता तो जाएंगे।
चलो, कितने लोगों की तैयारी है जाने की?
अभी वैसा कोई हमारा समय नहीं बंधा है। और हम, हमने जैसे आपको कहा कि हम,
परंपरा छोड़ के थोड़े
बोलो बोलो,
हमारा जो उसी तारीख को हमारे पूर्वजों ने डेढ़ सौ साल पहले पौष शुक्ल पक्ष एकादशी को डिसाइड कर रखा है, उसमें हमारा बड़ा भजन मेला का आयोजन होता है, इसलिए हम ये जयजयपुर में होगा।
कहाँ पे होगा ये आयोजन?
जयजयपुर जिला
चलो, जयजयपुर में ठीक 22 तारीख को एक बड़ा आयोजन रामनवमी का है, इसलिए वो नहीं जा पा रहे हैं। तो आप रामनवमी 22 तारीख को, 22 जनवरी को वहां प्राण प्रतिष्ठा होगी, पूरे देश में आयोजन होगा, तो आप लोग उस दिन किस तरह का आयोजन करेंगे?
बस हमारा भजन होता है, हम बस राम राम का भजन सार है।
भजन करेंगे।
कलयुग केवल नाम आधारा, सुमर सुमर नर उतरे पारा, और कुछ नहीं। जप तप पूजा विधान मूर्ति पूजा ये सब की हमें आवश्यकता नहीं है। ईश्वर निराकार निर्लेप और एक रस है। अगर यह बात है, सच है तो ये झमेला अवश्य।
चलिए, हमारे साथ माता जी भी। ram mandir बन रहा है अयोध्या में, बहुत इंतजार के बाद बना है ram mandir, कैसा महसूस कर रहे हो आप?
बढ़िया है, बनते हैं तो हमको खुशी है। बहुत दिन का इंतजार कर रहा है तो बन रहा है तो हमको खुशी आ रहा है।
जाने का मन नहीं कर रहा है आपको?
अब हमारे 200 साल का हमारा पूर्वज ने किया है तो उसी समय को देखो वो बनाया है और वो भी वैसी करता है तो हमारे को पूर्वज के करा है उसको हम नहीं छोड़ेगा। हम, हमारा मंदिर बनता है अभी जयजयपुर में, तो उसको हम खुशी मनाएंगे, हम भजन करेंगे।
बाद में कभी जाओगे, सब इस आयोजन के बाद जाओगे आप?
कभी जा सकता है कि देखो रामनवमी का जाएंगे।
तो आपने सुना कि जिस दिन रामनवमी की प्राण प्रतिष्ठा होने वाली है उस दिन इनका एक बड़ा आयोजन है जयजयपुर में, तो शायद उस दिन नहीं जा पाएंगे, बाद में कभी मौका मिलेगा तो जाएंगे। मगर साथ ही साथ उन्होंने जो भी बोला कि भगवान राम तो अयोध्या में भी आ रहे हैं, मगर उनके रोम-रोम में बसे हुए हैं, उनको मान सम्मान की जरूरत नहीं है। जब मौका मिलेगा, जब बुलावा होगा, जाएंगे और दर्शन भी करेंगे। हमारा ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो आप इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, सब्सक्राइब करें, हमें सुझाव भेजें और मुझे और मेरे कैमरामैन संजीव सिन्हा को दें इजाजत। नमस्कार।